हेलो स्टूडेंट्स, आज का ये video उन स्टूडेंट्स के लिए है जो MPPSC का प्रीलिम्स देने वाले हैं। इस video में हम देखेंगे कि आपको प्री फर्स्ट अटेम्प्ट में क्वालिफाई करने के लिए कौन सी बुक्स चाहिए होती है और क्या सोर्सेस आपके पास होने चाहिए। तो सबसे पहले आपको पता होगा कि जो सिलेबस है आपके MPPSC का, उसको पीएससी ने 10 यूनिट्स में डिवाइड कर रखा है। ये दसों यूनिट्स आपने देख ली होंगी और आपके पास नहीं भी है तो आपको सबसे पहले सिलेबस का प्रिंट आउट निकलवाना है। उसमें आप देखेंगे कि आपकी जो पहली यूनिट है, यूनिट फर्स्ट, वो है आपकी मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति एवं साहित्य से संबंधित। इस यूनिट में आपको एमपी की हिस्ट्री और उसके आर्ट, कल्चर, आर्किटेक्चर वगैरह के बारे में दिया है, इनसे रिलेटेड। तो इसको पढ़ने के लिए आपके पास कौन सी बुक होनी चाहिए? अगर आपके पास इन चारों में से पहले कोई बुक है तो आप उसी को पढ़ लें, और नहीं है और आपके पास समय भी कम है तो आप मध्य प्रदेश की परीक्षा धाम खरीद सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास महेश कुमार बर्णवाल की जो कॉस्मोस है पहले से, या तथ्य बाण, या जो मैकग्रा हिल की आती है धर्मेंद्र तिवारी सर की बुक, इनमें से कोई भी बुक है तो आप उसको पढ़ सकते हैं और उसको पढ़ने के बाद आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस महावीर या परीक्षा धाम से सॉल्व कर सकते हैं। तो डिटेल में पढ़ने के लिए आप इन चारों में से कोई भी एक बुक ले सकते हैं, उसके बाद आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस सॉल्व कर लें। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनिट सेकंड की। यूनिट सेकंड है आपकी भारत का इतिहास। ये जो है इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड यूनिट है। इसको पढ़ने के लिए आप दृष्टि की जो क्विक बुक आती है वो ले सकते हैं। इसमें आपको डिटेल मिलेगी हिस्ट्री की। तो दृष्टि जो क्विक बुक है उससे आप डिटेल पढ़ लें। उसके बाद आप घटना चक्र की जो पूर्वावलोकन आती है भारतीय इतिहास, उससे आप क्वेश्चंस सॉल्व करें। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप घटना चक्र की बुक से लगा सकते हैं। और अगर आपने हिस्ट्री को पहले से थोड़ा पढ़ रखा है और अब आप सिर्फ शॉर्ट में पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ क्या होता है कि हिस्ट्री थोड़ा सा वास्ट सब्जेक्ट है और समय की कई बार कमी होती है, तो फिर जब आप रिवाइज करना चाहें तो आप इन शॉर्ट में आप लूसेंट पढ़ सकते हैं और लूसेंट पढ़ने के बाद भी आप क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करें। नेक्स्ट हम बात करते हैं थर्ड यूनिट की। जो थर्ड यूनिट है वो है मध्य प्रदेश का भूगोल, एमपी की जियोग्राफी से रिलेटेड है। यहाँ आपकी फर्स्ट यूनिट जो रहती है वो है एमपी की हिस्ट्री और यहाँ के आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड रहती है। जो आपकी थर्ड यूनिट है वो एमपी की जियोग्राफी से रिलेटेड है और फिफ्थ यूनिट आपकी एमपी की पॉलिटी और इकोनॉमी से रिलेटेड है। तो ये जो तीनों यूनिट्स होती हैं इसको आपको Mp gk के रूप में पूरी पढ़नी रहती है। तो ये जो Mp gk सब्जेक्ट रहता है इसको आप या तो महेश कुमार बर्णवाल की जो मध्य प्रदेश एक समग्र अध्ययन आती है उससे पढ़ लें, या फिर आप परीक्षा धाम से पढ़ लें।
जब आप इन दोनों में से कोई एक बुक पढ़ लेते हैं तो ये तीनों यूनिट्स आपकी कवर हो जाती हैं। इनसे पढ़ने के बाद आप महावीर से या परीक्षा धाम से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको सॉल्व करने बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि पढ़ने के बाद आपको पता कैसे चलेगा कि सब्जेक्ट आपके तरफ से कितना क्लियर हुआ है। तो आप क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करें या कोई अच्छी टेस्ट सीरीज़ आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगली यूनिट है फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट आपकी है भारत एवं विश्व का भूगोल। ये जो है आपकी जियोग्राफी से रिलेटेड यूनिट है। वर्ल्ड जियोग्राफी और इंडियन जियोग्राफी दोनों को पढ़ने के लिए आप महेश वर्णवाल की भूगोल वाली बुक ले सकते हैं। भूगोल एक समग्र अध्ययन आती है, कॉस्मोस पब्लिकेशन की बुक है ये। ये बेस्ट बुक है, इससे आपको प्री और मेंस दोनों में हेल्प मिलती है और लगभग सारा ही कवर हो जाता है प्री में तो इस बुक से। तो आप ये ले लें। और आपको लगता है कि नहीं इसको पढ़ने इतना समय नहीं है तो फिर आप दृष्टि क्विक बुक से शॉर्ट में पढ़ लें और उसके बाद आप घटना चक्र से क्वेश्चन सॉल्व कर लें। नेक्स्ट हम फिफ्थ यूनिट की बात करते हैं। फिफ्थ यूनिट मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था और मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था यानी कि एमपी की पॉलिटी और इकोनॉमी से रिलेटेड है। तो ये Mp gk के साथ आपकी कवर हो जाती है, या तो आप परीक्षा धाम ले लें या महेश कुमार बर्णवाल जो है कॉस्मोस पब्लिकेशन की वो ले सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ ध्यान रखना है कि एमपी की जो पॉलिटी होती है उसको और इकोनॉमी दोनों को आपको करंट से रिलेट करके पढ़ना होता है। तो करंट के लिए आपको एमपी का जो करंट है उसके लिए आपके पास रहती है Madhya Pradesh current affairs. Madhya Pradesh current affairs जो है एग्जामपीडिया पब्लिकेशन की बुक है, मध्य प्रदेश मंथन नाम से आती है ये बुक। तो ये आपको ये पूरी फिफ्थ यूनिट कवर करवा देती है, तो साथ में आपको ये पढ़नी रहती है। नेक्स्ट है सिक्स्थ यूनिट के बारे में। इसमें दिया है आपका भारत का संविधान, शासन प्रणाली एवं अर्थव्यवस्था। वैसे इकोनॉमी बहुत कम आती है MPPSC में, यहाँ ज़्यादा नहीं पढ़ना होता है। इकोनॉमी के लिए आप लूसेंट पढ़ लें, काफ़ी है। और जो संविधान है वो आप एम लक्ष्मीकांत जी की बुक से पढ़ सकते हैं। लक्ष्मीकांत एक थोड़ी बड़ी बुक है, ये आपको मेंस में तो पढ़नी ही होती है, मेंस में तो बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन जब हम प्री की बात करते हैं तो आपने अगर पहले से पढ़ रखी है तो ठीक है, और नहीं पढ़ रखी है, आपके पास समय कम है, तो फिर आप दृष्टि क्विक बुक पढ़ लें और क्वेश्चन सॉल्व कर लें घटना चक्र से, घटना चक्र की पूर्वावलोकन से क्वेश्चन सॉल्व करें।
नेक्स्ट हम बात करते हैं सेवन्थ यूनिट की। सेवन्थ यूनिट जो है ये विज्ञान एवं पर्यावरण से रिलेटेड है। इसमें विज्ञान के मौलिक सिद्धांत, मतलब आपकी जो केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायो सबसे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं, इन्वायरमेंट भी इसमें आ जाता है। ये थोड़ी सी बड़ी और जिनका साइंस बैकग्राउंड नहीं होता है उनके लिए थोड़ी सी टफ यूनिट भी है। तो इसको पढ़ने के लिए आप निर्माण की जो यूनिट सेवन है वो ले सकते हैं, या फिर आप परीक्षा धाम की यूनिट सेवन ले सकते हैं। अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं, ये थोड़ी सी शॉर्ट में है, अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं, आपके पास समय भी है, तो फिर आप लूसेंट की जो सामान्य विज्ञान आती है, स्पेशल साइंस की बुक आती है लूसेंट की, वो आप ले सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि आपका पर्यावरण थोड़ा सा कमज़ोर है और उसको भी आपको पढ़ने की आवश्यकता है, तो फिर आप परीक्षावाणी की पर्यावरण पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनिट एट की, जो है अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय समसामयिक घटनाओं से संबंधित। यानी कि ये जो पूरी एट्थ यूनिट है ये आपकी करंट अफेयर्स और साथ में स्पोर्ट्स से रिलेटेड यूनिट है। इसको पढ़ने के लिए आपको एमपी का करंट अलग से पढ़ना पड़ता है और नेशनल इंटरनेशनल करंट अलग से पढ़ना पड़ता है। तो एमपी करंट के लिए आपके पास एक बेस्ट बुक अवेलेबल है एग्ज़ामपीडिया की, तो आप एग्ज़ामपीडिया ही लें इसके लिए। और जब आप नेशनल और इंटरनेशनल करंट पढ़ने वाले होते हैं तो एग्ज़ामपीडिया की भी अवेलेबल है और स्पीडी भी अवेलेबल है, तो इन दोनों में से आप कोई सी भी ले सकते हैं। नेशनल और इंटरनेशनल के लिए दोनों में से कोई भी ले लें और एमपी करंट के लिए आप एग्ज़ामपीडिया ले लें। हमने जो 2022 का और जो 21 का प्रीलिम्स हुआ था उसमें एग्ज़ामपीडिया ही ली थी, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस कवर कर दिए थे इसने, मतलब लगभग सभी कर दिए थे। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप एग्ज़ामपीडिया ही ले लें। नेक्स्ट है यूनिट नाइन। यूनिट नाइन भी थोड़ी सी टफ ही मानी जाती है। ये आपकी संबंधित है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से रिलेटेड है। इसके लिए आप परीक्षा धाम की जो बुक आती है यूनिट नाइन वो ले सकते हैं। और ये थोड़ी सी अगर आपको कम लगती है या जो एग्ज़ाम के क्वेश्चंस होते हैं और एग्ज़ाम की डिमांड के हिसाब से ये थोड़ी सी कम ही है, पर इससे अच्छा कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए आप इसके साथ में परीक्षा मंथन भी पढ़ें। ज़रूर आप इसको पढ़ें। परीक्षा मंथन को पढ़ने से आपका बेसिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है और थोड़ी सी इजी लैंग्वेज में भी है, तो परीक्षा मंथन की कंप्यूटर के साथ आप परीक्षा धाम को पढ़ सकते हैं। लास्ट हम यूनिट की बात करते हैं, टेंथ यूनिट।
ये है राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक साविधिक संस्थाएं, यानी कि जिसको हम आयोग वाली यूनिट कहते हैं, तो ये आयोग से रिलेटेड यूनिट है। आयोग को आपने एम लक्ष्मीकांत में पढ़ा होगा और नहीं भी है तो आप एम लक्ष्मीकांत से पढ़ सकते हैं थोड़ा बहुत। बाकी इसके लिए स्पेशल बुक आती है, एक निर्माण की आती है यूनिट टेन करके, वो ले सकते हैं आप, या फिर आप जो यूनिट टेन की परीक्षा धाम की आती है वो भी ले सकते हैं। इन दोनों में से आप कोई एक बुक ले सकते हैं। और आयोग की जो थोड़ी डिटेल है वो आपको लक्ष्मीकांत में भी मिल सकती है, तो साथ में आप इसको भी पढ़ सकते हैं। इतना अगर आप पढ़ लेते हैं इन सारी बुक्स से रिलेटेड तो डेफिनेटली आपका हंड्रेड परसेंट प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाता है। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है और मैंने सिलेक्शन इन्हीं बुक्स को पढ़ के लिया है लगभग तो। और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी इनमें से कुछ बुक्स जो है इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं, तो आप वो भी ले सकते हैं। और हिंदी मीडियम में तो बता ही दिया है आपको, ये सारी ही है। और video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारे सोशल मीडिया चैनल्स हैं, आप इनको ज़रूर ज्वाइन कर लें ताकि आपको MPPSC से रिलेटेड जितनी भी कंटेंट या इन्फॉर्मेशन कुछ भी नया आता है तो हम इन पे देते रहते हैं, तो आप इनको ज़रूर ज्वाइन करें।